ओम शांति। सुनते हैं आज का प्रश्न उत्तर सेशन। पिंकी बहन सबसे पहला प्रश्न पूछ रही हैं, ओम शांति भाई जी, मैं कोई भी नया काम शुरू करने के लिए मेंटली स्ट्रांग नहीं हो पाती, मार्गदर्शन करो। तो मेंटली स्ट्रांग क्यों नहीं हो पाती? क्योंकि सोच समझ के और डिसीज़न अच्छी तरह से लो, मतलब विशेष कर से विशेष करके आप डिसीज़न लें, दो तीन एक्सपर्ट अनुभवी सबके उससे, और उसके प्लस माइनस देख के, और फिर बड़ा सॉलिड संकल्प बना के, और शिव बाबा से भी पूछ के, और निमित्त बड़ों से भी वेरीफाई करा के अगर आप कोई कार्य शुरू करेंगी तो उसमें केवल आपका संकल्प नहीं, वो बड़ों का भी और शिव बाबा का भी और सबका संकल्प होने से, और बाकी भी अनेकों एक्सपर्ट का भी आपने लिया, फिर वो डिसाइड अगर किया, ऐसे डिसीज़न में आप बहुत मेंटली स्ट्रांग होंगी। तो इसलिए सारी बात है कि हम डिसीज़न जो करते हैं और कोई अच्छा इवेंट या कोई प्रोजेक्ट शुरू करने लगते हैं तो हमें अच्छी तरह से उसे वेरीफाई करा के और उसे तब अगर डिसीज़न लेते हैं फिर मेंटली स्ट्रांग मिलेंगे। और अन्यथा वैसे भी अगर कोई आप डिसीज़न करती हैं उसमें मेंटली स्ट्रांग होने के लिए सुबह उठते ही शिव बाबा को गुड मॉर्निंग करो और दृढ़ प्रतिज्ञा करो कि कुछ भी हो जाए मैंने ये कार्य की, शिव बाबा आपसे प्रतिज्ञा की और मैं इसे अवश्यमेव करके दिखाऊंगी, और विजुलाइज करें कैसे मैं उसको परफेक्टली कर रही हूँ, तो उससे आपको बहुत बल मिलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक बहन ने पूछा है, मैं ढाई साल से ज्ञान में हूँ, मेरा तीन साल से युगल के साथ कोर्ट में केस चल रहा है, मेरा बेटा उनके साथ ही है, मुझे समर्पित होना है, युगल आ नहीं रहा, क्या लड़का छोड़ना विकर्म तो नहीं होगा, मुझे क्या करना चाहिए? हाँ बहन, युगल के साथ आपका केस चल रहा है किन्हीं भी कारणों से, और बेटा भी आपका उनके साथ रहना चाह रहा है, तो फिर इसमें कोई विकर्म नहीं है, क्योंकि बेटे की विल के अगेंस्ट नहीं कर रही है आप। बेटा चाहता है पिता के साथ रहना तो भले रहे, ये तो बच्चे की चॉइस पे होता है।
हाँ, आप उसे भाई मैंने ईश्वरीय ज्ञान में चलना है, आप उसको अगर छोड़ देती और उसे धक्का देती, वो तो विक्रम जरूर है, पर बेटा खुद चाहता है, विलिंग है, तो फिर उसमें आपका कोई विक्रम नहीं है। और रही बात के थोड़ा सा चेक करो कि युगल क्यों नहीं आ रहा, क्या कारण, क्या कुछ आपकी कमियां कमजोरियां या कुछ ऐसी चीज़ें हैं, और उनसे किसी बीच में मीडिएटर्स को लेके परिवारजनों के वरिष्ठ जनों को कि क्या उसकी रिक्वायरमेंट है, क्या एक्सपेक्टेशन है। हाँ, और मैं अगर उन्हें पूरा कर देती हूँ और जिससे वो मेरे साथ फिर से सारा परिवार इकट्ठा रह सकता है, वो उनसे पूछें और उनसे प्रॉमिस करें कि जो जो आप चाहते हैं मैं करूँगी, फिर क्यों ऐसा। इन सब के बावजूद भी वो नहीं, बिल्कुल नहीं चाहते और बेटा भी साथ चाहता है, तो फिर कोई बात नहीं, फिर भले आप ईश्वरीय सेवा में अपना जीवन लगाना चाहती हैं तो ज़रूर लगाएं, बहुत अच्छी बात है। निमित्त बहनों को कह देवें कि मेरा समय मैं सेवा में देना चाहती हूँ, तो वो तो अच्छा है, आप अपना टाइम याद और सेवा में ज़्यादा से ज़्यादा सफल करें। आपकी ओर से कोई भी मिस्टेक और आपके व्यवहार की ओर से कोई मिस्टेक ऐसी नहीं होनी चाहिए जिससे आप फिर विकर्म बनता है, जिससे वो दूर होने के आप निमित्त ना बने हों। ये चेकिंग कर ले, और फिर भी वो अपने संस्कार के कारण दूरी बनाए हुए हैं तो कोई बात नहीं, फिर आप परवाह ना करें, आप याद और सेवा में मस्त रहें। नेक्स्ट क्वेश्चन इंदु व्यास जी पूछ रही हैं, मैं पिछले पंद्रह वर्षों से राजयोग का अभ्यास कर रही हूँ और ज्ञान में पूरी तरह समर्पित हूँ। मैं संगम युग का समय सफल करना चाहती हूँ, लेकिन गवर्नमेंट सर्विस शिक्षा विभाग में हूँ, वहाँ व्यर्थ समय चला जाता है, तो क्या समय को सफल करने के लिए सर्विस छोड़ दूँ और अध्यात्म में लग जाऊँ? मुझे अनिवार्य रिटायरमेंट की पात्रता भी है, कुछ भी समझ में नहीं आता, क्या करूं? तो अमृत वेले पावरफुल योग करके इंदु बहन, फिर अगर आप बाबा से लाइन क्लियर होनी चाहिए, बाबा के सामने रखेंगी प्रश्न तो आपको सही जवाब मिलेगा। लेकिन जहाँ तक मैं समझ पाया हूँ कि आप निर्बंधन भी है और आप समय ईश्वरीय सेवा में याद ज्ञान योग तपस्या में सफल करना चाहती हैं और आपको वॉलेंट्री रिटायरमेंट की भी पात्रता है, अर्थात आपको पेंशन मिलती भी रहेगी। आ, फिर मेरा ख्याल है इसमें कोई हर्जा नहीं है। अगर पेंशन भी है और आप टाइम को सफल करना चाहती हैं तो मेरा ख्याल फिर आप बड़ों से निमित्त जो आपके जोन इंचार्ज, सेंटर इंचार्ज आदि उनसे पूछ के उनकी राय से फिर आप उन्हें कन्विंस करके फिर आप रिटायरमेंट ले सकती हैं। और एक दृढ़ लक्ष्य से कि मैं अपना पल पल सफल करूं, आप सफल कर सकती हैं। तो इसलिए ये चॉइस इज योर्स, आपके ऊपर है। समय सफल करना चाहती हैं, लेकिन ध्यान रखें कई बार कोई रिटायरमेंट लेके और उसके बाद और ही अधिक सुस्त अलबेले हो जाते हैं। नहीं, अगर रिटायरमेंट लिया तो फिर सेवा में पूरा पल पल सफल करें, योग में सफल करें, और ऐसा मेरा सुझाव है। नेक्स्ट क्वेश्चन किरण मेहन पूछ रही हैं, हम बाबा की श्रीमत अनुसार बाहर का कुछ भी खाते नहीं हैं, अगर फिर भी हमारा स्वभाव इरिटेटेड हो जाए तो इसका कारण बाबा की याद में कमी है क्या, या कुछ और कारण है? हाँ किरण बहन, आप बाबा की श्रीमत अनुसार कुछ नहीं खाते, लेकिन स्वभाव इरिटेटेड होने का कारण ये तो बात ठीक है। अन्न अगर हंड्रेड परसेंट शुद्ध है उससे स्वभाव और सब चीज़ें बिल्कुल ठीक हो जाएंगी, लेकिन उसको बाबा की याद में बना हुआ अन्न, ये देखें बनता भी क्या याद में है, फिर भोग लग के खाने समय भी बिल्कुल बाबा की याद में खाएं, तो उससे मैं समझता हूँ इरिटेशन नहीं होगी। और दूसरा, इरिटेशन के और भी कारण हैं। कई बार कईयों के साथ कार्मिक अकाउंट होता है, कोई कड़ा हिसाब किताब होता है, तो उसमें ज्ञान और योग के अस्त्र शस्त्र यूज करें तो फिर आप उस इरिटेशन से अपनी बचाव कर पाएंगी। नेक्स्ट क्वेश्चन आयुष भाई पूछ रहे हैं कि I am studying in engineering college Hajipur, my exam is at hand now. I am facing a problem related to my practical and theory examination because a lots of work is remaining for complete and I am not getting time for preparing theory examination, so I am in tension about my semester examination. Will my exam be good? Ayush, definitely your exam will be good. <laughs> Uh, be positive, think positive, but, uh, try to prepare whatever you can do and, uh, take a lesson that we should have preparation earlier so that at last time you should, you will not have any confusion. But now don't worry, have confidence and try it maximum whatever you can do, and always think my exam will be good, my exam will be good, and it will be good.
Therefore, our thought power is the biggest power. If you will think always positive, you will get the result positive. Therefore, have the connection with Baba and take the rays from Baba and always think I am a successful soul, I am a successful star, and go ahead and fully prepare. Whatever you can do, you do. And don't worry. There should be not slightest doubt you will get success. Okay? Next question. भाई जी, अगर 40 दिन की भट्टी के बाद भी बीमारी दूर ना हो तो क्या करना चाहिए? सरिता बहन पूछ रही हैं ये प्रश्न। सरिता बहन, चेक करें वो 40 दिन की भट्टी केवल बैठने की हुई क्या रोजाना एक घंटा, या सचमुच आपका मन उड़कर शिव बाबा के पास बैठा था? कुछ भट्टी में कसर तो नहीं रही? बाबा सात दिन की भट्टी साकार बाबा कराते थे और कहते थे बच्चे बीच में व्यर्थ संकल्प या लौकिक कोई याद आया फिर दोबारा करो सात दिन की भट्टी, फिर आया तो फिर करो। संपन्न जब बनेंगे जो कोई भी याद ना आए। तो आप ये चेक करें क्या चालीस दिन की भट्टी मैंने एक्चुअल वो की जो मुझे एक शिव बाबा की याद थी, व्यर्थ संकल्प नहीं थे, इधर उधर के नहीं थे, या केवल दस पंद्रह मिनट ही बुद्धि एकाग्र रही बाकी व्यर्थ रहा, फिर वो भट्टी नहीं रही, थोड़ी याद बस किया। इसलिए अगर वो ढीली ढाली भट्टी रही हो तो एक बार दोबारा भट्टी करो, लेकिन अब इस दृढ़ संकल्प से कि जरा भी व्यर्थ संकल्प नहीं आने देना, और फिर आप रिजल्ट देखो, आपकी जो अंदर में भी कोई भी बीमारी है वो दूर हो जाएगी। तो इस तरीके करके एक बार फिर पूरे शक्तिशाली योग से जो है आप एक्सपेरिमेंट करो। नेक्स्ट क्वेश्चन पूजा बहन पूछ रही है, my brother has stuck up in bad company, he takes some time और some types of alcohol, what should be done? Pooja बहन, if your brother has stuck up in bad company, give him good company. How you can give him good company? Take him, advise him to take to the meditation camp at Mount Abu. And there he will get good company, good inspiration. Then, uh, really he will come on good path.
And uh, you told that uh, he is using alcohol. When he is in a bad company, uh, definitely he will use alcohol. And when he will have a good company, definitely his this habit will finish. Therefore, try to give him good company. If he is not ready to go for Mount Abu, then take him to the local center. If he is not ready to go to the local center, then invite any senior sister or brother of your local center to your house and try to have a meeting with your brother. Definitely he will get inspiration and uh, his uh, uh, those inspiration will remove his this habit of taking alcohol also, and in the good company he will get the positive thoughts and a positive lifestyle. So this is my suggestion. Okay, thank you. Om Shanti.